आपको इंस्पिरेशन कहाँ से मिली?
जब मैं नाइन्थ क्लास में था, छोटी चौपड़ में हम लोग किराए के मकान में रहते थे, तो वहाँ पे भगदड़ या दंगा टाइप, तो एक लाल बत्ती की कार में एम्बेसडर में कोई सज्जन उतरे और उन्होंने इमीडिएटली इंस्ट्रक्शंस देना चालू किया लोगों को, हर व्यक्ति उनकी बात मान। मैंने पूछा ये कौन होता है? तब मेरे को साहब ये ias या ras अफसर होते हैं। शुरुआती तौर पर हायर सेकेंडरी करके एलडीसी का एग्जाम दिया, फेल हो गए। प्रोबेशनरी ऑफिसर का दिया बैंक में, उसमें फेल हो गए। फिर खादी इंस्पेक्टर का दिया, उसमें फेल हो गए। आप कल्पना नहीं कर सकते कि सरकार कितना कुछ देती है। पक्ष के रूप में उसको अपने सैलरी से लगभग तिगुना पैसा, सुविधा के नाम पे गाड़ी मिलती है, ड्राइवर मिलता है, कमांडोज मिलते हैं, सरकारी घर मिलता है, और हम उनको बहुत कम दे पाते हैं।
कभी ऐसा हुआ कि किसी ने आपको ट्राई किया हो ब्राइब देने का?
ये आ, सवाल जो है ये बड़ा विचित्र है। ये सवाल आपने, आप चौथे व्यक्ति हैं पूछने वाले, इसके पहले तीन व्यक्ति थे, वो तीनों राज्य के मुख्यमंत्री रहे।
Manoj sir, welcome and thank you for accepting my request कि आप आएँ podcast पर, WideCast के इस स्पेशल uh, एपिसोड में, क्योंकि हम लोग बहुत सारी वैरायटीज़, अलग-अलग फील्ड्स को, करियर को लेके, मोटिवेशनल चीज़ों को लेके गेस्ट्स को बुलाते हैं और you are the first IAS to come up on this bench.
नमस्ते जी। जी, मेरा सौभाग्य
अरे sir, thank you, thank you.
है आप जैसे क्रिएटिव व्यक्ति के साथ में जुड़ने का मुझे मौका आपने दिया, इसका मेरा सौभाग्य मानता
मेरा सबसे पहला सवाल आपसे रहेगा कि आपको इंस्पिरेशन कहाँ से मिली ब्यूरोक्रेसी या इसमें आने की?
हूँ। अमित जी, हुआ क्या कि मैं एक छोटे गांव से शहर में आया था। उस वक्त मेरी आयु रही होगी लगभग ग्यारह वर्ष। तो छठी क्लास पास करके हम सातवीं में यहाँ आए थे। तो जयपुर में जब आया तो चूंकि हिंदी बोलनी आती नहीं थी, अंग्रेज़ी तो बहुत दूर की बात थी, तो यूँ लगा कि बड़ा इंसल्टिंग होता था स्कूल के अंदर भी, चूँकि आप हिंदी नहीं बोलते हो तो अत्यंत हृदय विदारक टाइप माना जाता है। तो प्रयत्न ये करने लगे और फिर धीरे धीरे अपने आप को ग्रूम करना चालू किया। तो जब मैं नाइन्थ क्लास में था तो अचानक कुछ छोटी चौपड़ में हम लोग किराए के मकान में रहते थे, तो वहाँ पे कुछ ऐसे इस तरह के होता है ना, भगदड़ या दंगा टाइप हुआ, कुछ लूट हो गई, कुछ हो गया था। तो एक लाल बत्ती की कार में एम्बेसडर में कोई सज्जन उतरे और उन्होंने इमीडिएटली वो इंस्ट्रक्शंस देना चालू किया लोगों को। तो सारे, चाहे पुलिस वाले उनको सैल्यूट करे, सब हर व्यक्ति उनकी बात मान रहा था। मैंने पूछा ये कौन होता है, ये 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 बड़ी विचित्र, ये तो सबको ही इंस्ट्रक्शन देते हैं तो, और सब मानते हैं इनकी बात।
तब मेरे को साहब ये ias या ras अफसर होते हैं, सीनियर जो सारे डिपार्टमेंट इनके पास में। तो वो जज गई उस दिन कि सर मैं तो वही खिलौना लूंगा, मचल गया दीना का लाल।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो अब ये रहा कि इसके फिर प्रयत्न करने लगे कि इसके अंदर कैसे किया जाए, फिर वो, फिर वो एक हिस्ट्री बन गई और उसमें।
और कितने अटेम्प्ट्स में आपने नॉर्मली किया?
मैं पहले अटेम्प्ट में आ गया था। हुआ ये था कि उन दिनों, अ, ras और ias दोनों दिनों की एक प्रचलन जो, अ, ये कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में, इसके पहले बताना एक चीज़ ज़रूरी है और जो दर्शक हैं उनके लिए भी कि, अ, मैंने इसके पहले मेरे चूँकि घर की स्थिति सबकी ठीक हो ये ज़रूरी नहीं है, और जब हम तो गांव से आए थे तो शुरुआती तौर पर हायर सेकेंडरी करके और एलडीसी का एग्ज़ाम दिया, फेल हो गए, हमें इस लायक नहीं समझा गया हम एलडीसी। मेरे मन में तो उत्साह था क्योंकि मुझे कुछ और बनना था, मुझे कभी इस बारे में कष्ट नहीं हुआ। मेरे घर वालों को ज़रूरी लगता था कि एक ज़माने के साथ नहीं चल पा रहा। फिर मैं इंस्पेक्टर का दिया, फिर फेल हो गया। फिर प्रोबेशनरी ऑफिसर का दिया बैंक में, उसमें फेल हो गया। फिर खादी इंस्पेक्टर का दिया, उसमें फेल हो गया। मुझे कभी कष्ट नहीं हुआ। मैं, मुझे ये लगता रहा कि नहीं अभी बीए हो जाएंगे तो मेरे को, मेरी तो जो है वो जो, जो, जो लक्ष्य है वो तो मेरा प्रशासनिक सेवा में जाने का है, Rajasthan या भारतीय प्रशासनिक। तो दोनों अटेम्प्ट दिए और पहले ही अटेम्प्ट में दोनों में ही, पहले प्रिलिमिनरी पहली बार चालू हुई थी ias में, तो फर्स्ट में ही दोनों के अंदर क्लियर कर गए। फिर रहा कि नहीं अभी, अ, चूंकि Rajasthan में रहने का वो, वो एक, एक लोभ संवरण नहीं कर पा रहे थे, तो हमने जो है उसका, उस, उसको फॉरगो कर दिया और Rajasthan में ras के अंदर आ गए। लेकिन फिर रहा कि नहीं ये तो देना तो ठीक चाहिए। तो फिर उसके बाद यहाँ जब सिक्योर्ड हो गई सर्विस तो एक लियन होता है, एक लियन वह पद्धति कहलाती है कि आपने एक एग्ज़ाम दिया। ये दर्शकों की जानकारी के लिए भी आवश्यक है कि अगर कोई दे रहा है और उसको लगता है कि नहीं मैं और एग्ज़ाम दूं, तो उसके बीच में लियन वो अपना रख सकता है कि अगर वहाँ फेल हो गया, वहाँ अगर उसको अच्छा नहीं लगा तो वापस अपनी पुरानी जगह आ सकता है।
हम्म, हम्म।
इसको लियन कहते हैं। ये 3 वर्ष के लिए मान्य। तो वह लियन चूंकि था तो हमने फिर दे दिया, तो उसमें उसमें सिलेक्शन हो गया।
ओके।
अब वहाँ बड़ा द्वंद्व चलता रहा कि क्या करें क्या नहीं करें, घर तो छूटेगा। अब चूंकि मेवाड़ से हूँ मैं, तो हमारे वहाँ एक कहावत है कि वो गेहूं को छोड़ मक्के को खानो और मेवाड़ छोड़ कटे नहीं जानो।
हम्म।
तो Rajasthan छूटना बड़ा मुश्किल हो रहा था, तो हमने उसको फॉरगो किया। हमने कहा इसी में से हमारा वो ias बन जाएंगे, तो बन गए फिर ias अल्टीमेटली।
फाइनली तो डेस्टिनेशन तो वही थी।
हाँ, डेस्टिनेशन तो वो, वो आ गई थी, लेकिन उसको हमने फिर और फिर लास्ट तक वहाँ से दिल्ली से आता रहा कि आप ज्वाइन करिए नहीं तो आपका वो चला जाएगा, आपका ही रह जाएगा।
हम्म। हम्म,
मुझे बहुत लोगों ने समझाया कि नहीं तुम दूसरे राज्य में मिलता है। मैंने कहा नहीं, हम हमारे राज्य में मस्त।
हम्म, हम्म, हम्म।
ठीक है, डेस्टिनी थी
दर्शकों के लिए मैं जानना चाह रहा हूँ कि सैलरी किस तरह से आपकी वो रहती है इसमें?
जी। एक जो राजकीय अधिकारी होता है उसकी सैलरी और अगर हम पर्क्स दोनों को मिलाते हैं, पर्क्स कहते हैं जो उसको सुविधाएं जो उसको मिलती।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो आप कल्पना नहीं कर सकते कि सरकार कितना कुछ देती है और हम उनको, सरकार को या हम जनता को उसके पुनर्भरण के रूप में बहुत कम दे पाते हैं। तो जब मेरे मेरा जो पहला सिलेक्शन हुआ उस वक्त आठ सौ रुपया होती थी आर एस और ias के अधिकारी की।
हाँ, वो तीस चालीस साल पहले की बात है।
हाँ, ये सेवेंटी नाइन बैच में आया था मैं।
हम्म
तो आठ सौ रुपये, तो वो आठ सौ रुपया खर्च नहीं होता था। तो अब क्या करें? आप जब कह रहे हो ना कि पर्क्स और सैलरीज, सैलरी ही खर्च नहीं होती थी, आठ सौ रुपया मिलना अपने आप में बहुत बड़ी, क्योंकि मैं उसके पहले किसी कॉलेज में, नाइट कॉलेज में पढ़ाता था, बीए होते हुए बड़ी क्लासेस को पढ़ाता था ये तैयारी के कारण, तो वहाँ मेरे को नब्बे रुपया घंटा मिलता था।
हम्म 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 हम्म
आप सोचो कि आठ सौ रुपया अगर किसी को मिल जाए तो नब्बे रुपया महीना, साठ रुपये में हमने किराए, वो भोजनालय में भोजन करते थे, घर छोड़ दिया था कि भाई अब कंपटीशन की तैयारी करनी, तो साठ रुपये महीने में भरपेट भोजन, वो ज़माना था।
हम्म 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 हम्म
आज हम उसको तुलना कर सकते हैं। तो आठ सौ रुपया हो गया, तो अब इतना ज़्यादा कि चार सौ रुपये ज़्यादा खर्चा नहीं होता था।
हम्म हम्म,
तो फिर फ्लाइंग क्लब ज्वाइन किया कि कहीं तो खर्चा करें अच्छे से, तो यूं करके फिर तो अब भी ये स्थिति है कि जब कोई भी नया ias या ras आता है तो चूंकि सुविधा के नाम पे गाड़ी मिलती है, ड्राइवर मिलता है, कमांडोज मिलते हैं, सरकारी घर मिलता है, तो पक्ष के रूप में उसको अपने सैलरी से लगभग तिगुना पैसा मिलता है और सैलरी उसकी मिल ही रही है उसको, और ये सैलरी ट्रेनिंग में ही चालू हो जाती है।
ओके। हो जाती है।
इसीलिए ये माना जाता है, जब तो सरकारी नौकरी के पीछे इसलिए भागते लोग आगे, मुझे तो ऐसा लगता है। ये एक मिथक ये भी है, अब ये कितना सत्य है ये आप दर्शकगण ही इसमें देखें कि सरकार में बिना काम किए भी हम लोग सर्वाइव कर सकते हैं, जबकि प्राइवेट में बिना काम अगर आप करोगे तो आपको फायर कर दिया जाएगा। मैं नहीं सोचता हूँ, क्योंकि ये होता है हमारे कि जो, जो नाकारा होता है उसको हम वह काम देते ही नहीं है जो कि महत्वपूर्ण होता है, वरना हमारी असफलता हो जाती है।
हम्म हम्म हम्म। इसमें कभी ऐसा मौका आया हो, क्योंकि सरकारी तंत्र में तो ये ठेकेदारी, बदमाशियाँ, ब्राइब वगैरह ये सब चलती रहती है, तो कभी ऐसा हुआ कि किसी ने आपको जोर जबरदस्ती से या ट्राई किया हो ब्राइब देने का, और कैसे बचे आप फिर?
ये आ, सवाल जो है ये बड़ा विचित्र है और उसे नाम लेना ठीक नहीं होगा, लेकिन ये प्रयत्न जरूर हुआ, रिश्वत देने का प्रयत्न किया गया। मुझे क्या हुआ कि शुरुआती तौर पे ही जब नौकरी में आया था तो मेरे पिताजी के मूल्य भी ऐसे थे और उन्होंने मुझे एक ही शर्त पे एक बात कही बुला करके, मेरी नौकरी का तो बिल्कुल ख़त्म हुई, मतलब ट्रेनिंग समाप्त हुई थी, तो उन्होंने कहा कि मनोज एक अगर तू ये, क्योंकि मेरा विभाग जो है उसमें बहुत ज़्यादा रिश्वत चलती है और ये तो मतलब भ्रष्टाचारियों का विभाग है, तेरे को मैं इस विभाग में उस शर्त पे लूँ कि तू मेरे को ये वचन दे कि कभी पैसा नहीं लेगा।
हम्म हम्म हम्म
तो मैंने कहा सर इसीलिए तो मैं आपके विभाग में आ रहा हूँ कि मेरे को और जगह कहीं ऐसा ना हो कि ऐसी स्थिति में आ जाऊँ।
हम्म
तो बोले अगर मान लो तूने अभी तो पैसा नहीं लिया, फिर कहीं और जगह गया तो फिर क्या होगा।
कई दबाव आएंगे, आए भी।
हम्म, हम्म।
मैंने मन में ये सोचा था कि ट्रांसफ़र कर दीजिए, नहीं नहीं नहीं, क्योंकि सरकार इतना दे रही है, लेकिन करेंगे क्या, मैं स्कूटर पे घूमूं।
हम्म,
मैं अमित जी आपको अजीब सी बात बताता हूँ कि मैंने जब अपने जीवन की पहली पर्सनल कार खरीदी, वो अपने नाम से खरीदी। मैंने अपना प्लॉट खरीदा, अपने नाम से खरीदा, क्योंकि कोई खौफ ही नहीं था।
हम्म, हम्म।
जो भ्रष्टाचारी होते हैं उनको इतना खौफ होता है कि वो अपने नाम से कुछ लेते ही नहीं है। कभी स्कूटर पे घूम रहे हैं, कभी क्या कर रहे हैं, ऐसे हो रहा है, मतलब ऐसे बुरे से कपड़े पहन रहे हैं, ये कर, क्यों? क्योंकि उनको डर सता रहा है कि कहीं हमारे और सिर उठा के चल नहीं पाते, नई योजनाएं लागू नहीं कर पाते, नए नवाचार नहीं कर पाते, क्योंकि वो पैसा एक अपराध बोध के रूप में उनको बोलता रहता है।
चल नहीं पा रहे।
तो उस अपराध बोध से तो अलग होना ही था, इसीलिए बड़ी फाका मस्ती कर। तो इसी कारण मेरी अधिकतर विदेशी यात्राएं राउंड द ग्लोब मेरी सरकारी हुई, जबकि ऐसा कोई अवसर किसी अधिकारी को मिलता है कि एक देश चल रहा है और दो देश चल रहे हैं, पूरे ग्लोब पे सरकार ने घुमाए, तो कितनी बड़ी बात है, शायद वो उसी का फल है।
हम्म, हम्म। ओके। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। आपकी फर्स्ट ज्वाइनिंग क्या, मतलब एक ब्यूरोक्रेट की क्या फर्स्ट और लास्ट ज्वाइनिंग होती है?
ये होती ias हो या ras हो, जो एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस होते हैं उसके अंदर फर्स्ट जो मानी जाती है ट्रेनिंग में असिस्टेंट कलेक्टर होते हैं शुरुआती तौर पर, वो प्रोबेशनर्स कहलाते हैं। फिर उसके बाद में एसडीएम पोस्टिंग होती और फिर एडीएम और फिर कलेक्टर और अंतिम पोस्टिंग जो होती है वो चीफ सेक्रेटरी की मानी जाती है हमारे यहाँ।
चीफ हम्म, हम्म।
तो मेरा सौभाग्य रहा कि सभी चीफ सेक्रेटरी को छोड़ करके बाकी पे तो काम किया।
हम्म, हम्म। क्योंकि वो एक ही पोस्ट है और बहुत सारे उसमें वो वही रीज़न है।
हाँ हाँ, होते हैं, होते हैं। जी जी।
और वो मंत्रियों का चॉइस भी रहती है और वो बहुत सारी चीज़ ऐसा रहता है सर।
उसके पीछे बहुत सारे फैक्टर्स जिम्मेदार होते हैं, इसको बिल्कुल बिल्कुल इसको मैं स्वीकार करना।
हम्म, हम्म। एक अच्छे मंत्री और ईमानदार मंत्री में आप क्या फ़र्क समझते हैं?
अमित जी, मुझे सभी के साथ काम करने का मौका मिला। जिस प्रकार से हम ये देखते हैं कि आ, हम फल खरीद के लाते हैं, उसमें भी पाँच छः मान लीजिए सेब लेके आए तो एक आधी तो ख़राब निकलती है, लेकिन हम कहते नहीं हैं क्योंकि इसमें हमारे को भी लगता है कि हम हमारे छांटने में इतनी गड़बड़ कैसे हो गई। मैं तो एक एक सेब को बहुत देख के लाया था क्योंकि बहुत महंगा होता है, तो जब हम चुनते हैं तो हमसे चुनने में कहाँ गड़बड़ हो गई, तो इसीलिए हम उसको रिवील भले ही नहीं करते हैं, बट उसका पार्ट नहीं बनता।
हम्म, हम्म।
तो अच्छे जो मंत्री होते हैं वह जो मेरा एक्सपीरियंस है, मुझे अक्सर, मुझे चाहे मुख्यमंत्री हों चाहे जो मेरे विभाग के मंत्री रहे हों, इतना कंफर्टेबल रखा। और मैं आपको बताऊं कि जैसे ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट हुआ, यूडीएस डिपार्टमेंट हुआ, ये बड़े ऐसे माने जाते हैं कि इसमें अधिक व्यक्ति रुक नहीं सकता है क्योंकि भिन्न कारणों से। मुझे चार चार वर्ष, पाँच पाँच वर्ष इनमें काम करने का मौका मिला। यानी कि मंत्रियों के लिए, अधिकारियों के लिए मैं भी कभी कांटे के रूप में नहीं रहा, बल्कि ऐसा लगा कि उनके पसंद के रूप में रहा हूँ। तो हम ये कह सकते हैं कि ज़्यादातर लोग अच्छे ही होते हैं।
बहुत अच्छा।
अब कुछ जो बुरे होते हैं उनके साथ ईश्वर ने मुझे मौका ही नहीं दिया काम करने का।
आपकी वर्किंग में कोई ऐसा पर्टिकुलर Incidence हुआ हो कि जहाँ पे टफेस्ट लगा हो उसको मैनेज करना?
हाँ, बहुत सारे ऐसे मौके आए। उसमें से एक आपको मैं शेयर करना चाहता हूँ। मैं एक ज़िले के अंदर कलेक्टर के पद पर पदस्थापित था। वहाँ पे क्या था कि एक बाँध था बहुत बड़ा, और वो अदन डैम बोलते हैं उसको, Rajasthan का सबसे बड़ा। तो वो जब बना था, मेरे मेरे वहाँ जाने के करीब आठ साल पहले की बात है, जब वो बना था तो किसी एक जाति विशेष की ज़मीन थी जैसा कहा जाता है, और जहाँ नहरें थी वो अन्य जाति विशेष की थी। तो जब उसके बाँध के जब गेट नहरें खोलते हैं ना, तो दोनों समुदायों में युद्ध हुआ और उनमें कई लोग मारे गए थे।
ओह।
उसके बाद से वो गेट खोला नहीं गया, यानी कोई इसकी रिस्क नहीं लेता था। मान लिया था कि नहीं इसको नहीं खोलना वरना खून खर्चा
और ये बात कब की है जब लड़ाई हुई थी आपस में?
ये ये मेरे ज्वाइन करने के आठ वर्ष पहले की। तो आठ वर्षों से उसको हाँ हाँ खोला ही नहीं गया।
मतलब ऑलमोस्ट सेवेंटीज। हाँ।
अब क्या हुआ कि उस उस वर्ष इतनी अधिक वर्षा की आशंका मुझे हो रही थी कि ये बाँध टूट जाएगा या वो जिला मुख्यालय मतलब उसके अंदर पानी भर जाएगा।
हम्म हम्म।
सरकार को ये रिपोर्ट थी कि इसकी यहाँ कभी उसके पहले बाढ़ आई नहीं थी, तो उन, उन चिंता का विषय था ही नहीं कहीं।
हम्म
अब वो जब समय विशेष के ऊपर वो आपके पास बहुत ज़्यादा समय होता नहीं है, इसलिए निर्णय लेने वाली बात होती है। तो मैंने सोचा कि यहाँ पे अब ये टूटेगा। सरकार को मैंने अप्रोच किया, मैं ये हो रहा है, तो उन्होंने मेरे को ये कहा फ्री हैंड है पर तुम देखो जिम्मेदारी के साथ करो। मैंने कहा बिल्कुल करेंगे। तो वहाँ वो वो इतनी खतरनाक घड़ी थी कि अब अगर उस बाँध के गेट में खोल दूँ तो दो जातियों में संघर्ष होगा और अवश्य करके लोग मरेंगे मरेंगे।
हम्म हम्म,
नहीं खोलता हूँ तो ये बाँध टूटेगा और सैकड़ों जाने जाएगी। तो मैंने जब तुलनात्मक अध्ययन किया तो सैकड़ों जाने जाना, एक जिला मुख्यालय का बहना मुझे अधिक गंभीर प्रतीत हुआ। तो मैंने रिस्क ले ली, मैंने ठीक है होगा जो देखा जाएगा, तो वो आपको लेना पड़ता है।
वो लेना पड़ता
तो एसपी को मैंने कहा चलो कर क्या रहे हो, मैं कहा बिल्कुल होगी, मेरे मैंने जच गई, मैंने निकल। पर रास्ते पर हमने बाकी आगे जो आने वाले जितने गाँव थे उनको वायरलेस पे खाली कराने का, जिससे क्या वो मुहाने पे जो बसते हैं ना, क्योंकि वो तो नदी में जाएगा, इतने साल तो नदी सूखी पड़ी है, वो गेट खोलोगे तो नदी में जाएगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो पास में जो गाँव बन गए उनको सबको करीब डेढ़ सौ गाँव थे खाली बीस मिनट में कराए।
वो कराने के बाद अब जब वहाँ जब मैं पहुँचा बाँध के वहाँ, मुझे I am not a technical person, तो मैंने कहा कि गेट खुलेगा कैसे, मतलब कौन से बटन से खुलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो जो इंजीनियर थे वो इतने घबराए हुए थे वहाँ पे, क्यों वो साहब आप खोलने जा रहे हो?
हम्म।
मैंने कहा बिल्कुल। बोले साहब आज तक खोलने की कोई हिम्मत नहीं होती। मैंने कहा मैं खोलूँगा, मुझे बताइए आप। बोले, उसने कहा मैं तो नहीं खोलूँगा, आप मेरे को मार डालो।
ओके, इंजीनियर ने मना कर।
और वो अचानक बेहोश हो गए वो तो। अब मैं वो पानी वानी, वो तो बरसात बारिश रही थी, वो बेहोश हो गया। फिर मैंने कहा इनको इसको झिंझोड़ो इसको, मैंने कहा बटन बता दो तुम तुम्हारे कौन सा, तो उन्होंने उंगली से इशारा किया, उसका फोटोग्राफ भी है मेरे पास।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो काला बटन था, उसको फिर मैंने दबा दिया, होगा जो देखा, और बाँध दिया, गेट खोले। उसके बाद तीन बार वह बाँध भर जाए उतनी बारिश हुई है, मतलब हर हालत में टूटता ही टूटता हो।
ओह,
तो ये निर्णय लेना बहुत, बहुत टफ कुछ निर्णय होते हैं जो आपके जीवन के। ये वन ऑफ द टफेस्ट मेरा जो डिसीजन था, जिसमें कुछ भी हो सकता था।
बहुत हम्म हम्म बहुत बहुत।
बट उसके बाद जाती हुई समुदाय में संघर्ष भी नहीं हुआ। उनको लगा कि वो नियत जो होती है ना, कि मेरे ये सोचा गया कि मनोज जी की नियत तो बिल्कुल ठीक थी कलेक्टर साहब की, तो उन्होंने संघर्ष भी नहीं किया बताओ, और उल्टा मेरे को धन्यवाद के रूप में आए दोनों पक्ष के, सर आपने तो बहुत अच्छा काम कर दिया।
हाँ,
और मुझे लग रहा था कि होगा जैसे देखा देखा देखा।
देखा जाएगा। नहीं, वाकई एक ऐसे पद पे बैठ के इस तरह के टफेस्ट डिसीजन होते हैं, मैं समझ सकता हूँ। और आपकी स्टोरी से तो और भी ये तो फिल्मी रूपांतरण सा मुझे ऐसा लगा कि ये पूरा ऐसा मतलब विजुलाइज करके अगर शूट करो तो बड़ा इंटरेस्टिंग हो, इसमें बड़ा थ्रिलर एक्सपीरियंस है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म। हाँ हाँ बिल्कुल। उस वक्त जो है जाना, और वो, वो जो आधा घंटे का जो समय था जब एसपी मेरे साथ बैठे थे, बरसात बरस रही बुरी तरह से और पूरे पुलियाँ क्षतिग्रस्त हो रही है और बिल्कुल जो है ना तबाही का मंजर हो, और मैं पहुँच रहा हूँ और बोलता जा रहा हूँ यहाँ सब गाँव को खाली कर दीजिए, आ रहे हैं आ रहे हैं, तो वो नेचुरली वो बिल्कुल ऐसा ही था माहौल।
हम्म हम्म हम्म। हम्म, हम्म। तो आप लोगों के जब ट्रांसफर्स होते हैं, जैसे कभी अ, आप ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट का तो मुझे ध्यान है, योजना भवन का भी मुझे ध्यान है, तो और अलग-अलग जैसे स्विच होते हैं।
मेरे करीब <coughs> ज़िलों में बहुत मेरी पोस्टिंग रही है। एक्चुअली अन्य जो व्यवसाय होते हैं उसके बिल्कुल उलट हम लोगों की एक आदत में आ जाता है कि ये डेढ़ साल अगर तबादला नहीं हुआ तो जी घबराने लग जाता है। तो क्यों बनाया हुआ होगा, क्योंकि हम हमारे पास में क्या होता है, निर्णय लेने की बड़ी वो होती है कि जिस विभाग में आप हो या आप ज़िले में हो तो निर्णय लेने का आपका बहुत स्कोप होते हैं आपके पास। तो अगर एफिलिएशन किसी के साथ आपका हो गया तो आपके निर्णय बायस्ड हो जाएँगे।
हम्म हम्म।
इसीलिए शायद ये बनाई गई थी प्रथा कि प्रशासकीय अधिकारी को बदला जाए हर डेढ़ दो साल में। तो हमारी तो आदत में आ गया। तो अब कहीं अगर दो साल से अधिक रह जाते तो, तो यूँ लगता था कि अरे अब, अब अभी तबादला क्यों नहीं हो रहा है।
क्यों नहीं हो रहा?
अब कहते थे भाई कोई जो भी करा सको वो करा दो तबादला। तो तबादला एक सतत प्रक्रिया के रूप में ही आ गया, तो कभी दिक्कत नहीं। कुछ व्यवसायों के अंदर तो ये होता है कि उनको समस्या आती है कि उनका जम जाती है प्रैक्टिस या जो भी है वो सहन नहीं कर पाता।
हम्म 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 हम्म।
हमारा तो सतत प्रक्रिया होती है।
तो ऐसे कभी प्रॉब्लम नहीं आती कि एक सिस्टम को समझा फिर नए सिस्टम में गए?
मैं बताता हूँ, it's very interesting question again. मैं जैसे मान लीजिए टूरिज्म डिपार्टमेंट में, या मैं स्थानीय निकाय में हूँ और टूरिज्म में तबादला हो गया, दूसरे दिन असेंबली, असेंबली में हेड ऑफ द डिपार्टमेंट को जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि उनके मंत्री को जवाब देना, वो शासकीय दीर्घा में बैठेंगे। तो उस रात को मेरे को पूरे विभाग को समझना पड़ेगा, क्योंकि दूसरे दिन मैं कह ही नहीं सकता हूं कि मैं नया हूं।
हम्म।
कोई नया होता ही नहीं है, विभाग है वो तो पूरा का पूरा। तो इसीलिए आपसे अपेक्षा ही ये की जाती है कि आपको सब कुछ पता है इस विभाग के बारे में।
हम्म, हम्म।
तो उस वो जो जिस वो जो पर्टिकुलर रात्रि होती है ना, वो हमारे लिए बड़ी महत्वपूर्ण होती है। उसमें पूरा कानून भी देखना होता है, विभाग पूरा क्या होता है क्या नहीं होता है वो करके दूसरे दिन तो ऐसे रवा होना, क्योंकि आपको लीडरशिप भी तो करनी है। अगर एक बड़ी विचित्र तथ्य है कि अगर आप में लीडरशिप किससे आएगी, लीडरशिप आपके डील डोल से थोड़ी आती है, जानवरों में आती है डील डोल से लीडरशिप।
हम्म, हम्म, हम्म।
मनुष्यों के अंदर लीडरशिप की बहुत सारी क्वालिटीज होती है कि आपके पास जानकारी कितनी है। जो आज हम आईटी की बात करें, नॉलेज की बात करें, नॉलेज इज द पावर। तो अब क्या होता है कि अगर आप नॉलेज हो तो आप सबॉर्डिनेट आपके ऊपर हावी नहीं होएगा, वो नहीं हावी होगा, आप लीडर हो गए।
हम्म, हम्म।
जिस दिन सबॉर्डिनेट आपके ऊपर हावी हो गया, आप वो आपका लीडर हो गया। तो फिर ऐसे होते ना कई बार अफसरों को ऐसे करते हैं, अरे यार उस अफसर में क्यों, क्योंकि वो उसमें हावी होने देते हैं।
देने दे।
बट ये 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 क्वालिटी आपको मेंटेन कर।
वो जूनियर से पूछ लिया कि भी ये कैसे होता है, तो वो फिर गए।
हाँ हाँ, तो वो फिर गया, फिर वो कहता है अरे क्या है साहब, इसे हाथ हाथ पकड़ के दस्तखत करा लेता हूँ इससे।
हम्म, हम्म। हम्म।
ऐसा कोई कहने वाला नहीं होना चाहिए। आज जिन जिन भी हम विश्व वैश्विक लीडर्स के बारे में सोचते हैं जो हैं, कोई कह सकता है कि इनका अगला क्या फैसला होगा या इनसे मैं हाथ पकड़ के दस्तखत करा सकता हूँ?
हम्म, हम्म।
जिसने ये कह दिया इसका मतलब आपकी लीडरशिप खत्म हुई, या फिर अफसरी और नेतागिरी दोनों खत्म है।
हम्म, हम्म, हम्म।
आपके तो सरप्राइजेज रहने चाहिए। दाएं हाथ को पता नहीं होना चाहिए कि बाएं हाथ क्या करने वाला है।
आप ऐसे में अलग-अलग जगह पे, गांव में और मिस्टीरियस जगह में भी आपके लिए हमेशा नहीं रहती है, तो कभी कोई ऐसा Incidence हुआ, मतलब द अदर वर्ल्ड, कोई हॉरर Incidence कोई इस तरह का?
हॉरर Incidence बहुत कई कई सारे हुए हैं। मैं एक, एक आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। मैं मैं वहाँ था एक विभाग विशेष में जिसको ये जो स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस मनाने की जिम्मेदारी होती है, तो एक जिला विशेष मतलब संभाग विशेष में उस समय कार्यक्रम था, तो मैं गया था यहाँ जयपुर से, यहाँ से काफ़ी सैकड़ों किलोमीटर दूर वो जगह थी। नेचुरली वहाँ के कलेक्टर ने हमें रुकाने का और वैसे इंतजाम किया हुआ था। वह जो होटल था उसमें वो शायद हॉन्टेड था, क्या था भगवान जाने। मैं उसमें रुका, रुकने के बाद में मैंने चिटकनी बंद करी, रात साढ़े ग्यारह बजे गए, हम चिटकनी बंद करी। थोड़ी देर में मुझे लगे कि मेरी परफ्यूम की जो सबसे बढ़िया बॉटल थी वो गिर गई बाथरूम में। मैं कहा यार मैंने क्यों खोल के रखी। साइड में देखा सूटकेस तो अभी तक बंद था, अंदर बाथरूम में जाके देखा कुछ भी नहीं।
हम्म, हम्म।
मैं कहा मुझे उसके पहले मेरे पुत्र का विवाह था तो मैं पाँच छः रात से सोया नहीं था, तो मुझको लगा विभ्रम की स्थिति हो रही, नेचुरली होता है विभ्रम की स्थिति।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
थोड़ी देर के अंदर मेरा पूरा पलंग घर करा है।
मैं कहा इसका मतलब ये मोबाइल वाइब्रेशन पे लगाया हुआ है विभ्रम।
वाइब्रेशन।
यूँ नहीं लगा ये गड़बड़ हो रही है कुछ।
हम्म हम्म।
फिर थोड़ी देर के अंदर वो भोजन आया तो मैं वैसे भोजन होटल में एक रोटी करता हूँ, मैं पूरी सारी तो रोटियाँ खा गया और वो जितने फल वल जो होता है ना वेलकम वो जो वाले होते हैं वो वो भी पूरे खा गया और सब्जियों के सारे डोंगे खत्म कर गया। फिर मैंने कहा यार भूख कुछ ज़्यादा लग रही थी मेरे को, वही विभ्रम कि यार ये चूंकि अपन सोए नहीं है इसलिए इतना हो रहा है।
हम्म हम्म।
अचानक मेरी जो है अलमीरा आवाज़ के साथ खुली और मैंने कहा ये क्या हुआ? मैंने कहा इसका मतलब सूट दो लाया हूँ तो कसरे होंगे तो इसके कारण ये तड़ाक से खुल
तब भी वो म- मान नहीं रहा, मन नहीं मान रहा।
मन मन चूंकि अगर वो वो मेरे दिमाग में नहीं होता तो वो अब ऐसे करके बहुत सारे इंसिडेंट्स हुए। फिर मेरे को करीब तीन बजे रात को नींद आई, नींद के अंदर सपना आया, वो भी विचित्र सा आया और मेरे को ये लगे कि हे ईश्वर ये सपना खत्म, ये ये सपना रहे वो मेरे को सवेरा दिख जाए। और मेरी आंख खुली, देखा तो सवेरा हो गया था। मैं बाहर गया, हाँ इसके पहले जब मैं बाहर गया कहने के लिए तो वहाँ कोई गार्ड नहीं, कुछ नहीं, सब कुछ सब गड़बड़, कोई नहीं, चिड़ी का बच्चा।
हम्म।
और दूसरे दिन सारे के सारे वहाँ मौजूद।
हम्म।
मैं पता नहीं यार विभ्रम रात को ही ऐसा हुआ कि कोई दिखाई नहीं, और बात खत्म हो गई।
हम्म हम्म।
पर मेरा ये मन किया कि अब मैं आऊँगा तो वापस इस होटल में तो नहीं आऊँगा। तो फिर उसके बाद क्या हुआ कि मैं वो सूटकेस मैंने वहाँ होटल में बाहर रखवा दिया, हेरिटेज प्रॉपर्टी थी उसी, ये सोच लो तीन चार सौ साल पुराना होगा।
ओके Okay okay.
तो वो अब इतने में मेरे चालक वो भी तैयार हो गया। मैंने कहा वो अपने होटल चलते हैं और वहाँ से अपना सूटकेस लेना और कुछ नहीं।
हम्म हम्म।
तो वो चालक बोलता अंदर तो नहीं चलोगे ना साहब?
हम्म।
मैंने कहा ये क्यों बोल रहे हैं, मैं भी, मैं भी चुप रहा। ऐसा होता ना कि अपने सीक्रेट्स पता नहीं लगे।
हम्म।
हम आ गए अंदर, सूटकेस लिए जाने लगे तो बड़ा सिंह द्वार था वहाँ पे बाहर निकलने का।
हम्म
तो वहाँ से बस आ रही थी, पूरी बस। अब आप सोचो कितना बड़ा होटल रहा होगा।
हम्म।
तो बस उसमें अंग्रेज बैठे थे या फॉरेनर्स होंगे।
हम्म।
तो वो ड्राइवर मेरा जो है एम्बेसडर गाड़ी थी लाल बत्ती वाली, चला रहा। जो ही वो बस अंदर गई, अब इतने वो अपने मन में बड़बड़ाता है, आज तो ये सारे लोग मर जाएंगे।
हम्म।
मैंने कहा ये क्यों बोला, अपने चुप ही रहो, दस एक किलोमीटर यहाँ से इस हद से निकल जाओ।
हम्म।
वहाँ से निकले। फिर मैंने कहा यार एक बात बताओ ड्राइवर को, मैंने कहा चालक जी क्यों बोला मर जाएंगे सारे? बोले साहब रात, कल रात को मेरे साथ बहुत बुरी हुई। मैं क्या हुआ? बोले साहब मैं चालकों के रूम में रुका हुआ था, मेरे साहब उठा उठा के पलंग पे मेरे को इतना मारा है किसी ने, और मैं देखूं तो मेरे को नजर नहीं आवे।
हम्म हम्म।
मैंने कहा फालतू की बात कर रहे थे। तो साहब ये देख लो, उसने पीठ दिखाई तो पूरे मार के निशान पड़े हुए उसके। बोले साहब मैं तो बच गया, गाड़ी में जाके सोया।
ओहो हो। हाँ।
और मैं मन में सोचूं, मैं कहा इसका मतलब क्या सत्य घटनाएं हुई थी क्या सारी की सारी मेरे साथ में? वो तो अच्छा हुआ कि मुझे ये लगा कि विभ्रम हो रहा है, अगर मुझे भय हो जाता तो मैं फिर मैंने कल्पना करी, मैंने कहा अब उस एक, एक शव गाड़ी जा रही है, ये आगे चल रहा है, मैं एक एम्बुलेंस में मेरा शव जा रहा है, क्योंकि रात को तो मर ही जाता मैं अगर मेरे को डर लग जाता तो।
हाँ। हम्म।
तो ये घायल अवस्था में ड्राइवर जा रहा है और ये और इधर मेरा राजकीय सम्मान के साथ मुझे ले जाया जा रहा है मेरे शव को जयपुर, और ड्राइवर कह रहा है भला आदमी था बेचारा, डर सहन नहीं कर पाया।
सैनिक।
तो इस तरह की कल्पनाएं। <laughs> तो ऐसे ये लेटेस्ट इंसिडेंट हुआ था।
एक वो भी था आपका, वो मेरे को ज़्यादा ट्रॉमेटाइज लगता है, वो जैतारण वाला जंगल जो था।
उस जंगल में तो क्या हुआ कि हम जब आ रहे थे तो शॉर्टकट लिया हमने, हम्म, रात लेट बहुत ज़्यादा हो गए थे, तो शॉर्टकट ले लेते हैं, अमावस थी उस दिन, शॉर्टकट ले लेते हैं।
हम्म हम्म।
तो हम शॉर्टकट लिया तो मेरे चालक मेरे साथ में, तो उस जीप थी, जीप हमारे पास, शॉर्टकट से जा रहे थे, सड़क भी कच्ची थी। अब क्या हुआ कि अचानक ही किसी ने हमको हाथ दिया, एक सफ़ेद वस्त्र पहने हुए एक व्यक्ति ने रोकने का इशारा किया। तो चालक का थोड़ा कम मानस था, तो मैंने कहा नहीं नहीं बिठाओ, बेचारे वृद्ध व्यक्ति है, वो पीछे बैठ गए।
किस टाइम मतलब अंधेरा अंधेरा हो गया था क्या?
वो तो रात साढ़े बारह बज रहे थे, तो वो चलाया जा रहा, चला जा रहा।
ओके।
तो मैंने उसको पूछ लिया वैसे ही, मैंने कहा कहाँ उतारना है आपको, क्योंकि चालीस किलोमीटर नहीं बीस किलोमीटर का पैच था, तो सात आठ किलोमीटर हम गए होंगे, कुछ भी नहीं दिख रहा, कहीं दूर दूर तक कोई लाइट नहीं, कुछ नहीं।
हम्म हम्म।
तो वो बोला कि और ऐसी गहरी आवाज़ में से, कुएं में से आती है ऐसी आवाज़ कि साहब रूखड़े पे रहता हूँ साहब। मैंने कहा कहाँ रहते हो बाबा, कहाँ उतारना? बोले रूखड़े पे रहता हूँ। रोको, रूखड़ा मतलब वृक्ष पे रहता हूँ।
हम्म हम्म।
और मैंने पीछे देखती वो आदमी तो गायब गायब। इधर देखूं तो चालक महोदय बेहोश, उसको ही कोई कहानी पता होगी तो वो बेहोश। अब मेरा इतना बुरा हाल, जैसे मुझे फीवर हो जाता है ना, ऐसा हाल हो गया, मतलब मुंह कड़वा हो गया एकदम से।
हाँ।
मैं ये क्या करूं, मतलब एक लाश पड़ी, एक गायब, और इधर अंधेरा उधर अंधेरा, सामने केवल इसकी लाइट जल रही।
हाँ।
उन दिनों डायनमो होता था जीप में, वो धीरे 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 धीरे, अगर उसे इंजन बंद कर दो तो कम होकर के वो और बंद हो जाएगी, मैं और फंस जाऊंगा।
हम्म हम्म।
तो ऐसा भय हो रहा उसके अंदर, और सर्दी का टाइम था और ऐसे पसीने मुझे आए और मुंह कड़वा हो गया एकदम। मैंने हिम्मत करी साहब करके उस ड्राइवर को पूरी, तो वो तो लाश के जैसे पड़ा हुआ था, उसको साइड यूं किया, मैं ड्राइविंग सीट पर बैठा, बैठ करके अब मेरे को आपको बताऊं लगभग 25 से 30 मिनट लग गए क्लच तक पहुंचने के लिए, मेरे पाँव ही जवाब दे गए, मतलब ताकत ही नहीं शरीर के अंदर कि ये कुछ करूं, मतलब इतनी बुरी हालत हो रही है वहां पे, और न इधर देखने की इच्छा हो रही न उधर, और करूं तो क्या करूं, इधर लाश पड़ी हुई। अब मैं बड़ी मुश्किल से उसको लेकर के घर तक उसको लेके गया। घर वो पुराने स्टाइल का था, गढ़ टाइप उसके अंदर।
हम्म।
और वहाँ पे जो डोमेस्टिक हेल्प वगैरह जगह हुए थे कि साहब इतनी देर से क्यों नहीं आए, वहाँ आए तो अचानक मैंने कहा ये तो घटना सुनाई, ये चालक महोदय बेहोश हैं, तो पानी वानी डाल करके चालक जी को, मैं तो चला गया फिर अंदर।
हम्म हम्म।
सुबह साहब चालक जी जो है उस जीप के अंदर कुछ कह रहे कि साहब कुछ ले गए होंगे इस जीप में से। मैं कहा, क्या बात हुई? बोले साहब वो जेवर की पोटली कहाँ है? मैं क्यों?
हम्म।
बोले साहब कहानियों में ये कहते हैं कि रात को ऐसे बूढ़ा बाबा अगर मिल जाए तो जेवर छोड़ के जाता है, तो आपको पोटली मिली क्या?
अच्छा।
मैंने कहा मेरे को तो कोई पोटली नहीं मिली, वो सारे टाइम पे पोटली ढूंढता।
घर में भी घूम घूम रहा होगा फिर वो।
हाँ हाँ खूब खूब ढूंढ। तो ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं कई बार।
बहुत बहुत मतलब आपके इसमें इतना चैलेंजिंग काम है, एक तो जगह बदलती रहती है, डिपार्टमेंट्स बदलते रहते हैं, लोग बदलते रहते हैं। इंडिया इंडिया के तौर पे देख लो।
नहीं, इंडिया में भी चूंकि हमको इलेक्शन कमीशन की तरफ से एज ऑब्जर्वर बनाया जाता है, तो उस उसमें हमको अलग अलग राज्यों में भी काम करने का अवसर मिल जाता है।
हम्म
तो मैं कर्नाटक में, गुजरात में, ऐसे कई राज्यों के अंदर मैं बीस बीस पच्चीस पच्चीस दिन रहा, तो उनकी संस्कृति से, उनके खान पान से वो बहुत बहुत सीखने को मिला उनसे, क्योंकि हर जगह से सीखने को आपको मिलता है, क्योंकि हर भाषा, हर जगह, हर संस्कृति आदरणीय तो होती।
ओके। हम्म हम्म हम्म। एक और मतलब आखिरी एक दो सवाल और है मेरे, हो सकता है आपको लगे लंबा हो रहा है।
नहीं नहीं, बताएं बताएं प्लीज।
एक तो आप अपनी वर्क लाइफ को कैसे बैलेंस करते हैं, क्योंकि आप मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, आप ऑथर भी हैं, आपका म्यूजिक में भी इंटरेस्ट है, you are so creative in all the field along with whatever the responsibilities are, तो कैसे मैनेज कर पाते हैं?
ये नहीं, ये बड़ी मज़ेदार बात ये हुई, और ये सवाल आपने, आप चौथे व्यक्ति हैं पूछने वाले, क्योंकि इसके पहले तीन व्यक्ति थे, वो तीनों राज्य के मुख्यमंत्री रहे।
<laughs> ओके।
भैरव सिंह जी ने भी यही सवाल पूछा था, श्रीमती वसुंधरा राजे और श्री अशोक गहलोत, अलग अलग पार्टी से थे। तो मुझे क्या होता था कि अपने अचीवमेंट के ऊपर पंद्रह अगस्त को, मतलब शायद ऐसा पहला ही अवसर रहा होगा किसी को इतनी बार सम्मानित पंद्रह अगस्त को किया गया हो। एक बार होता है ठीक है, हर बार यही पूछता, मतलब जब भी कोई सम्मान होता है, मनोज तेरे को समय कहाँ से मिलता, क्योंकि तेरी ए सी आर्स भी आउटस्टैंडिंग रहती है, तो ये सारे धंधे भी करता रहता है, ये कैसे करता है?
हम्म हम्म
तो ये इस ऑब्वियस सवाल है।
हम्म
लोग कहते हैं हमारे पास समय कम पड़ता है, मैं कहता हूँ समय इतना अधिक होता है, क्या करो आप सैटरडे और संडे को क्या करोगे आप?
हाँ।
क्योंकि आपको सेग्रीगेट करना पड़ेगा अपने टाइम को। समय उनके पास कम रहता है जो एफिशिएंट नहीं होते,
हम्म हम्म
जो जैसे वृथा पुष्ट होते हैं ना, जैसे शास्त्रों में एक शब्द आता है वृथा पुष्ट, जो कुछ भी नहीं खा रहा मोटा होता जा रहा व्यर्थ के अंदर, तो जो व्यर्थ गंवा रहे हैं उस समय को, उनके लिए समय की कमी हमेशा ही रहेगी।
हम्म हमेशा रहेगी।
मैंने क्या कर रखा था कि जैसे चाहे मैं कलेक्टर भी रहा, कलेक्टर सबसे व्यस्त हमारे उसमें असाइनमेंट्स में से आता है, क्योंकि आपको एक महीने के अंदर लगभग सौ से अधिक तो मीटिंग्स डिफरेंट डिपार्टमेंट्स की करनी होती है, फिर रात रात्रि चौपाल वगैरह सारा कुछ करना पड़ता है।
हम्म
तो मैं क्या करता था कि जो मेरा निर्धारित समय था उसके पहले घर आता ही आता था, और एक भी फाइल घर पर नहीं लाया, ठीक है।
हम्म
परिवार का समय परिवार को, लेकिन यदि आपको जनता के लिए भी सुनना जाना है तो मैं परिवार के सदस्यों को ये कहता था कि मैं आपका समय नहीं मारूंगा, आप चाहो तो चलो मेरे साथ, हम वहाँ संवाद करते हैं, जिससे कि परिवार मेरे साथ में आ गया, ठीक है, सबका अपना अपना समय हो गया।
हम्म साथ में आ गया।
अब क्या हुआ, आपका लेखन वगैरह के लिए आपका सैटरडे संडे पड़ा हुआ है, बहुत ज़्यादा, फिर आपके पास समय मिल जाता है।
हम्म हम्म
आप, और मैं ये और सोचता था कि यदि मैं दफ्तर के समय से अधिक बैठता हूँ तो मुझे भिन्न भिन्न पशुओं के नाम से मेरा स्टाफ पुकारेगा कि अभी तक बैठा हुआ है।
हम्म हम्म
<laughs> तो मैं किसी पशु के नाम से पुकारा, भगवान ने मनुष्य जन्म इतना अच्छा दिया है, मैं क्यों किसी पशु के नाम से पुकारा जाऊं? इसीलिए शुरू से ही ऐसा रखा है कि भाई समय को सेग्रीगेट करके, वो कहते हैं ना, वक्त को जिसने नहीं समझा उसे मिटना पड़ा है, तलवार से जो बच गया तो फूल से कटना पड़ा।
सही है।
तो हम फूल से क्यों कटेंगे? मैं एक जानकारी के लिए और बता दूं आपको कि अभी शास्त्रों के अध्ययन के साथ साथ इसके हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ऑफ अमेरिका से इस पे हिंदू स्क्रिप्चर्स के ऊपर भी उपाधि प्राप्त करी है।
Okay sir.
और ये चलता जा रहा है अनवरत सिलसिला, और कुछ किताबें भी नई आ रही हैं और भिन्न भिन्न जो समाज के क्षेत्र हैं उनके अंदर काम करने का प्रयत्न कर रहा हूँ।
अभी तक कितनी पब्लिश हो चुकी बुक्स?
आठ किताबें आ चुकी मेरी।
वेरी नाइस सर.
हाँ हाँ।
ये तो बहुत मतलब सोच से भी परे है। बेसिकली नॉर्मली कोई एक लिखता है और उसमें भी मल्टीफेरियस आपका थॉट है। आप मोटिवेशन पे भी लिखते हैं, आप पोइट्री भी करते हैं, गीत भी लिखते हैं।
तो क्या हुआ, जब पहली किताब जब मेरी आई थी कविता की, तो उस पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था पहली किताब।
ओके।
तो कविता की किताब मुझे कि मैंने कभी किसी कविता पढ़ी नहीं थी, कविता ही लिख दी थी, वो हो गया, चलो उसको मिल गया।
हम्म।
तो मुझे कहीं पूछा उन्होंने कि आपको कविताएं जो है, ये कविताएं लिखने की कहाँ से आपको प्रेरणा मिली? मैंने कहा देखिए ऐसा है, प्रेरणा तो क्या, मैं तो जो था वो लिख करके और एक प्रतिष्ठित प्रकाशन में भेज दिया, तो उन्होंने इसको छाप दिया। बाकी कविता में तो देखिए सिंपल बात ये है कि दो व्यक्ति ट्रेन के अंदर बैठ के बैठे हुए थे, एक ने दूसरे को पूछा कि आप कौन हैं? उसने कहा मैं कवि हूँ। आप बोले मैं बहरा हूँ। उसने कोई रिस्क नहीं ली कि ये अगला कविता सुना सुना के मेरे को इतना परेशान कर देगा, चाहे पिला पिला करके। तो कविता जो है वो मैं बस सबसे अनुरोध यही है कि अगर कोई कविता लिख रहा है तो कृपया ऐसी लिखें जिससे कि वो समाज को उसकी आवश्यकता हो, वो शोषण करने के लिए ना लिखें।
<laughs> बहुत सही। Sir thank you so much show में आने के लिए और आई होप कि आप थोड़ा समय और निकाल पाएंगे अपने और मोटिवेशनल कोट्स और इंस्पिरेशनल जो चीज़ें हैं, धर्म से रिलेटेड हैं, पोइट्री से रिलेटेड हैं, हम उनके शॉर्ट्स अपने ऑडियंस तक लेके जाएं।
जी बिल्कुल, thank you, so nice of you.
Thank you sir.